नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका। हम बात कर रहे थे कक्षा छः से कक्षा बारह के अंतर्गत राजस्थान अध्ययन, सामाजिक विज्ञान और हमारा राजस्थान पुस्तकों के बारे में। दोस्तों, एनसीईआरटी और आरबीएससी की जो प्रमाणिक पुस्तकें हैं वो यही पुस्तकें होती हैं, तो आप हंड्रेड परसेंट निश्चिंत हो जाइए। आगामी जो भी प्रतियोगी परीक्षाएँ हैं जिनमें राजस्थान जीके, राजस्थान सामान्य ज्ञान पूछा जाता है, तो आप निश्चिंत हो जाइए, या वहाँ पर जो भी प्रश्न आएंगे वो यहीं से झपेंगे, क्योंकि ये प्रमाणिक पुस्तकों का स्रोत है। तो आप मान के चलिए कि हंड्रेड परसेंट आपको वहाँ पर प्रश्न देखने को मिलेंगे। आज हम बात करने वाले हैं सामाजिक विज्ञान कक्षा नौ की पुस्तक है, उसके बारे में बात करेंगे, जिसमें पहला अध्याय आता है विश्व की प्राचीन सभ्यताएं। हम क्रम वाइज तरीके से बात करेंगे, अध्याय वाइज बात करेंगे और अध्याय में हम चैप्टर जो भी इनके हैं उनके तहत हम बात करेंगे, ताकि आपके जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं वो तुरंत सोल्व हो जाए। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं। इसमें पहला अध्याय है विश्व की प्राचीन सभ्यताएं। चलिए इसमें पहला प्रश्न आता है, सिंधु नदी का उद्गम कहाँ से माना जाता है? तो तिब्बत के मानसरोवर के निकट सिन का बाब नामक जलधारा से माना जाता है। सिंधु नदी का जो उद्गम है वो आपको इम्पोर्टेंट है और आपको याद रखना ही है। तिब्बत के मानसरोवर के निकट सिन का बाब नामक जलधारा से माना जाता है। सरस्वती नदी का उद्गम कहाँ से माना जाता है? तो सरस्वती जो नदी है उसका उद्गम माना जाता है शिवालिक पहाड़ियों से, जो हिमाचल में स्थित है। सरस्वती नदी का उद्गम कहाँ पर है? शिवालिक पहाड़ियाँ जो है वो हिमाचल प्रदेश में वहाँ पर स्थित है, तो वहाँ से सरस्वती नदी का उद्गम माना जाता है। फिर प्रश्न आता है किस स्थान से सरस्वती मैदानी भागों में प्रवेश करती है? तो वो करती है आदि बद्री से। ठीक है, आदि बद्री जो है बद्रीनाथ नहीं, मतलब आदि बद्री है, वहाँ पर ही सरस्वती जो है वो मैदानी भागों में प्रवेश करती है। सरस्वती नदी वर्तमान में किस रूप में प्रवाहित हो रही है? तो अंतःसलीला, अर्थात रेत का विस्तार नदी जिस में खो गई होती है उसे अंतःसलीला कहते हैं। ठीक है, जो जमीन के अंदर अंदर चलती है वो है सरस्वती नदी। ठीक है, फिर प्रश्न आता है इम्पोर्टेंट अगला। दोस्तों ये जो प्रश्न है ये आप इम्पोर्टेंट ही हैं। ठीक है, आगामी प्रश्नों में ये जो प्रश्न है वो आगामी परीक्षाओं में इनकी हंड्रेड परसेंट संभावनाएं हैं और मैंने इनको बहुत तरीके से की बनाया है, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और हम डायरेक्ट क्वेश्चन और आंसर के बारे में बात करेंगे ताकि आपके समय की ज़्यादा बर्बादी ना हो। ठीक है, फिर प्रश्न आता है महत्वपूर्ण, सिंधु सभ्यता, सिंधु सरस्वती सभ्यता का काल कौन सा माना गया है? तो माना गया है तीन हज़ार दो सौ पचास ईसा पूर्व। ठीक है, दो हज़ार तीन हज़ार दो सौ पचास ईसा पूर्व जो है वो सिंधु सरस्वती सभ्यता का जो काल है वो माना गया है। फिर छठा प्रश्न आता है कि सिंधु सरस्वती सभ्यता के विलुप्त होने का काल कौन सा माना गया है? तो माना गया है पंद्रह सौ ईसा पूर्व। सिंधु सरस्वती सभ्यता का उत्खनन किसने प्रारंभ किया था? तो राय बहादुर दयाराम साहनी के द्वारा है। 1921 में जो है वो सिंधु सभ्यता, सिंधु सरस्वती सभ्यता का जो है उत्खनन माना जाता है। मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है? तो मुर्दों का जो टीला है उसे ही मोहनजोदड़ो के नाम से जाना जाता है। मोहनजोदड़ो टीले की खोज किसने की थी? तो राखलदास बनर्जी के द्वारा इसकी खोज की जाती है। और कब की जाती है? तो उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में जो है इसकी खोज की जाती है मोहनजोदड़ो टीले की।
किस सभ्यता के नौ बार उजड़ने और नौ बार बसने के प्रमाण मिले हैं? तो वो है मोहनजोदड़ो। इसीलिए इसका नाम मुर्दों का टीला रखा गया है, क्योंकि नौ बार उजड़े हैं यहाँ पर घर परिवार, तो मुर्दों का टीला अर्थात मोहनजोदड़ो, इसीलिए इसका नाम रखा गया है। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ हमने दस महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात की थी। नेक्स्ट वीडियो में हम और भी इंपॉर्टेंट प्रश्न लेंगे, तो जुड़े रहिए आप और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।